ओम नमः शिवाय। दोस्तों, सोमवार के दिन शिवलिंग पर चढ़ाए यह एक चीज हर मनोकामना होगी पूरी। दोस्तों, सृष्टि के कण कण में महादेव का वास है और महादेव अपने भक्तों का हर रूप में कल्याण करते हैं। भगवान शिव ऐसे देवता है जो मात्र लोटे भर जल से ही प्रसन्न हो जाते हैं। भगवान शिव जिस पर मेहरबान हो जाते हैं उसकी सभी मनोकामनाएं पूरी कर देते हैं। भगवान शिव के पूजन के लिए सोमवार का दिन अत्यंत शुभ होता है। सोमवार के दिन बाबा भोलेनाथ के पूजन का विशेष फल मिलता है। इस दिन भगवान भोलेनाथ काफी प्रसन्न मुद्रा में रहते हैं। शास्त्रों में भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए कई उपाय बताए गए हैं, जिन्हें करने से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं शीघ्र पूर्ण हो जाती है। लेकिन दोस्तों, भगवान शिव को प्रसन्न करने का सबसे आसान तरीका है भगवान शिव के शिवलिंग का पूजन करना। भगवान शिव के शिवलिंग का पूजन करने से भगवान शिव अति शीघ्र ही अति प्रसन्न हो जाते हैं। भक्तों के सभी कष्टों को दूर करते हैं, भक्तों के सभी इच्छाओं को पूरी करते हैं महादेव। वैसे तो भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग का पूजन रोजाना करना चाहिए, लेकिन सोमवार के दिन शिवलिंग का पूजन करने से विशेष पुण्य की प्राप्ति होती है। इससे विशेष फलों की प्राप्ति होती है। दोस्तों, शिव पुराण में कुछ ऐसी चीजों के बारे में बताया गया है जिन्हें अगर भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग पर अर्पित किया जाए, इससे भोलेनाथ अति शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों को मनचाहा वरदान प्रदान करते हैं, अपने भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग पर अलग-अलग वस्तु चढ़ाने से अलग-अलग मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं किस मनोकामना के लिए भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग पर कौन सी वस्तु चढ़ाए। दोस्तों, अगर आपके बनते हुए कार्य बिगड़ जाते हैं, यानी आपका भाग्य आपका साथ नहीं देता, या आपको समाज में मान सम्मान की प्राप्ति नहीं हो रही, या फिर आपको वो दर्जा नहीं मिल रहा, वो मान सम्मान नहीं मिल रहा जिसके आप हकदार है, तो दोस्तों आप सोमवार के दिन भोलेनाथ के शिवलिंग का चंदन से अभिषेक करें। चंदन से अभिषेक करने के लिए एक लोटा शुद्ध जल ले, उस लोटे में थोड़ा सा दूध मिलाए और इसके बाद में उसमें थोड़ा सा चंदन मिला ले। अब चंदन मिले हुए जल से आप भगवान शिव के शिवलिंग का अभिषेक करें। ऐसा करने से सौभाग्य में वृद्धि होती है।
दुर्भाग्य भी भोलेनाथ की कृपा से सौभाग्य में बदल जाता है। भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग की इस तरह से पूजन करने से भोलेनाथ की कृपा से समाज में मान सम्मान और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। दोस्तों, अगर आपको कोई रोग है और इलाज कराने के बाद भी उसमें फायदा नहीं हो रहा या फिर कोई ना कोई बीमारी आपको लगातार बनी रहती है तो आप सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग पर कच्चा दूध चढ़ाए, कच्चे दूध से शिवलिंग का अभिषेक करें और अभिषेक करते समय भगवान भोलेनाथ के महामंत्र यानी ओम नमः शिवाय का जाप करें। इस तरह से भगवान भोलेनाथ का पूजन करने से आरोग्य की प्राप्ति होती है, रोगों से छुटकारा मिलता है, साथ ही अकाल मृत्यु का भय भी नहीं रहता, दुर्घटना से भी भोलेनाथ रक्षा करते हैं। दोस्तों, अगर आपकी कुंडली में ग्रह दोष है तो आप भगवान भोलेनाथ का इस तरह पूजन अवश्य करें। इस तरह पूजन करने से कुंडली में मौजूद ग्रह दोष भी दूर हो जाते हैं और भोलेनाथ की कृपा से धन, वैभव और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। अगर सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करना है तो आप कच्चे दूध में थोड़ा सा मिश्री और चावल डाल दे और थोड़ा सा गंगा जल डालकर आप शिवलिंग पर चढ़ा दे। ऐसा करने से भगवान भोलेनाथ की कृपा से आपको तुरंत ही उसका फल मिलेगा। हर प्रकार की शुभ मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। जो भी मनोकामना आपके मन में है वो बोल के आपको इस तरह से पूजन करना है, वो पूरी होगी। और अगर दूध नहीं है तो थोड़ा सा जल ले ले तांबे के लोटे में और उसे चढ़ा दे। आप उसमें चावल और मिश्री डालकर चढ़ाएंगे तो बहुत अच्छा होगा, इससे आपको विशेष लाभ होगा। साथ ही सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए बेल पत्र चढ़ाए, इससे भगवान भोलेनाथ प्रसन्न हो जाते हैं और सभी मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। और अगर आपके वैवाहिक जीवन में कुछ समस्या है या फिर आप चाहते हैं कि आपका वैवाहिक जीवन सुखमय बीतता रहे, आपके दाम्पत्य जीवन में खुशहाली बनी रहे, संतान की प्राप्ति हो, हर मनोकामना पूरी हो, घर में खुशहाली रहे, गृह कलह क्लेश बाधाओं से मुक्ति मिले, तो आपको बाबा भोलेनाथ को सोमवार के दिन बेल पत्र अवश्य ही चढ़ाना चाहिए। सोमवार का दिन भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करने का सबसे अच्छा दिन माना जाता है।
इस दिन आप व्रत भी रख सकते हैं। इस दिन आप भोलेनाथ को लौंग और इलायची भी चढ़ा सकते हैं। नजर दोष से बचने के लिए हर प्रकार की समस्या के निवारण के लिए आप लौंग इलायची भी सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग पर चढ़ा सकते हैं। खासकर कच्चा दूध जरूर चढ़ाए और कच्चे दूध के साथ चावल और मिश्री चढ़ाए, पुष्प चढ़ाए, चंदन का लेप लगाए भगवान भोलेनाथ को, तो वो अत्यंत शीघ्र प्रसन्न होते हैं। दोस्तों, कमेंट में जरूर लिखिएगा हर हर महादेव।